सोनिया गांधी नई मोदी सरकार को जवाबदेह बनाने की योजना कैसे बना रही हैं? Congress संसदीय दल सीपीपी के अध्यक्ष के रूप में 8 जून को फिर से चुने जाने के बाद Congress नेता सोनिया गांधी ने 9 जून को पार्टी सदस्यों को संबोधित किया, जिस दिन Narendra Modi ने लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री पीएम के रूप में शपथ ली। सोनिया गांधी ने कहा कि मोदी ने हाल ही में संपन्न 2024 के लोकसभा चुनाव में केवल अपने नाम पर जनादेश मांगा था, लेकिन उनकी पार्टी और उसके सहयोगियों को एक राजनीतिक और इससे भी बदतर एक नैतिक हार का सामना करना पड़ा है। सोनिया गांधी ने कहा कि वास्तव में मोदी ने जनादेश खो दिया है और इस तरह से वह नेतृत्व का अधिकार भी खो चुके हैं। मोदी की भारतीय जनता पार्टी भाजपा केवल 240 संसदीय सीटें जीत सकी है, जबकि संसद में बहुमत के लिए दो सौ बहत्तर सीटों की आवश्यकता होती है। हालांकि मोदी ने छोटे दलों के समर्थन से भाजपा के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के तहत गठबंधन सरकार बनाई है, जबकि यह काफी हद तक माना जाता है कि मोदी और भाजपा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों EVM के चयनात्मक हेरफेर के साथ चुनाव जीतते हैं। मोदी ने विपक्षी दलों के EVM से छेड़छाड़ के आरोपों को खारिज कर दिया। लोकसभा चुनाव में भाजपा के निराशाजनक प्रदर्शन के बाद मोदी ने संकेत दिया कि चुनाव में EVM से छेड़छाड़ नहीं हुई और विपक्षी दलों से अगले पांच वर्षों के लिए EVM को दोष देना बंद करने के लिए कहा। इसका मतलब है कि ऐसी संभावना है कि भविष्य के राज्य चुनावों और 2029 के लोकसभा चुनाव में EVM में चुनिंदा तरीके से छेड़छाड़ जारी रहेगी। इस बीच रिपोर्टों से पता चलता है कि Congress हाल के लोकसभा चुनाव में EVM धोखाधड़ी के सबूत एकत्र कर रही है, क्योंकि EVM से छेड़छाड़ से इनकार नहीं किया जा सकता है। माना जा रहा है कि अगर EVM की जगह बैलेट पेपर से वोटिंग होती है तो न तो मोदी और न ही BJP कोई चुनाव जीत सकती है। 20 से अधिक राजनीतिक समूहों के भारतीय ब्लॉक के हिस्से के रूप में Congress ने लोकसभा चुनाव में ब्लॉक के 232 के आंकड़े में सिर्फ निन्यानवे सीटें जीतीं। सोनिया गांधी ने कहा कि मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है, लेकिन उन्होंने प्रधानमंत्री पद पर बने रहने का फैसला किया है। उन्होंने अपनी पार्टी के सभी नवनिर्वाचित लोकसभा सांसदों को बधाई देते हुए कहा कि उन्होंने बेहद चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में एक कठिन चुनाव लड़ा है।
Congress ने लोकसभा में अपनी ताकत 2019 के चुनाव में बावन सदस्यों से बढ़ाकर अब निन्यानवे कर ली है। उन्होंने कहा, भारतीय राष्ट्रीय Congress ने एक बार फिर अपना लचीलापन दिखाया है। यह एक शक्तिशाली और द्वेषपूर्ण मशीन के खिलाफ था जो हमें नष्ट करने की पूरी कोशिश कर रही थी। इसने हमें आर्थिक रूप से अपंग करने की कोशिश की। इसने हमारे और हमारे नेताओं के खिलाफ एक अभियान चलाया जो झूठ और मानहानि से भरा था। कई लोगों ने हमारे मृत्युलेख लिखे, सोनिया गांधी ने अपने भाषण में कहा। उन्होंने कहा कि Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के दृढ़ नेतृत्व में पार्टी डटी रही। सोनिया गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा की भी प्रशंसा की, जिसका नेतृत्व उनके बेटे Rahul Gandhi ने देश भर में पार्टी के लिए प्रचार करने के लिए किया था। Rahul Gandhi अभूतपूर्व व्यक्तिगत और राजनीतिक हमलों के खिलाफ लड़ने के अपने तप और दृढ़ संकल्प के लिए विशेष धन्यवाद के पात्र हैं। उन्होंने संविधान की गारंटी और संरक्षण पर हमारे विमर्श को भी बहुत तेजी से आकार दिया। सोनिया गांधी ने अपने बेटे की प्रशंसा की जो चुनाव भी जीता है। उन्होंने इस बात पर भी राहत जताई कि संसद में Congress के सांसदों की संख्या में काफी इजाफा हुआ है। Congress नेता ने कहा कि उन्हें इंडिया ग्रुप के साझेदार समर्थन देंगे, जिनमें से कुछ ने प्रभावशाली तरीके से वापसी की है। उन्होंने यह भी कहा कि लोकसभा चुनाव में Congress के बेहतर प्रदर्शन के बाद अब पार्टी को आगामी राज्य चुनावों में अपनी स्थिति मजबूत करनी चाहिए, क्योंकि पार्टी राज्यों में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही है। उन्होंने Congress नेताओं से मोदी और उनकी नई सरकार को जवाबदेह ठहराने के लिए सतर्क और सक्रिय रहने को कहा। मोदी शासन के पिछले दस वर्षों के दौरान संसद ने अपनी प्रासंगिकता खो दी थी। सोनिया गांधी उम्मीद करती हैं कि सभी संसदीय प्रक्रियाओं को बहाल किया जाएगा और निष्क्रिय संसदीय समितियां फिर से काम करना शुरू कर देंगी। सोनिया गांधी ने कहा, यह हमारे लिए एक पार्टी के रूप में एक नया अवसर है जिसने संसदीय राजनीति को वापस पटरी पर लाने के लिए हमारे देश में संसदीय लोकतंत्र की स्थापना की। उन्होंने कहा कि इस चुनाव में लोगों ने विभाजनकारी और अधिनायकवाद की राजनीति को खारिज करने के लिए निर्णायक मतदान किया है। उन्होंने संसदीय राजनीति को मजबूत करने और हमारे संविधान की रक्षा के लिए वोट दिया है। उन्होंने आर्थिक और सामाजिक न्याय के एजेंडे के लिए मतदान किया है, जो वास्तव में हमारा उद्देश्य और मार्गदर्शक बना रहना चाहिए। इस वीडियो स्टोरी को राकेश रमन ने विकसित किया है, जो राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता पत्रकार और मानवीय संगठन RMN Foundation के संस्थापक हैं।
आप इस वीडियो के तहत दिए गए संबंधित लिंक देख सकते हैं और RMN YouTube channel की सदस्यता ले सकते हैं। धन्यवाद।